बिकॉम पार्ट, फर्स्ट का सब्जेक्ट है बैंकिंग एन्ड फाइनेंशिल मेंडियरूंट जिसका पहला पेपर है एकोनोमिक एन्वार्मेंट in इंडिया. आज हम लोग एकोनोमिक एन्वार्मेंट के बारे में चर्चा करने वाले हैं. आर्थिक परियावरण आर्थिक परियावरण क्या होता है इसको कैसे परिवाचित किया जाता है इसकी क्या विशेशता है हम लोग इस पर आज चर्चा करने वाले है मन्युष्य एक सामजिक प्राणी है और उसे अपने जीवन व्यापन के लिए अनेक प्रकार की आर्थिक रियाएं करने पड़ती है या आर्थिक रियाएं उसके चारों और फैली परिश्थितियों अत्वा सक्तियों से प्रभावित होती है आर्थिक प्रियावरण का साधारन सब्दों में परिवास्चित करें या समझने की कोशिज करें तो ये दो सब्दों से बणा है आर्थिक और परियावरण आर्थिक से समंदित है कि मनिश्यदारा अपने जीवन व्यापन के लिए जो क्रियाएं की जाती है उन्हें आर्थिक क्रियाएं कहा जाता है प्रियावरन से आशे है कि आपने आसपास का वातावरन से समझित है प्रियावरन। इस प्रकार आर्थिक प्रियावरन से आशे उन सब निकटवर्ती परिस्थितियों एवं सक्तियों से है जो राजनितिक, सामाजिक, सांस्क्रतिक, वेध्यानिक, प्रोध्यकिक एवं तकनि की दसाओं के साथ साथ अंतरास्टी सक्तियों के रूप में विक्ति की धनोर पार्जन समंधी क्रियाओं को प्रभावित करती है तता उनसे प्रभावित भी होती है। आर्थिक प्रियावन को परिवासित इस प्रकार किया जा सकता है। प्रियावन उनसे बहारी गटकों का समाविस करता है जो उपक्रम को आउसरों एवं जोकिक की ओर अग्रसर करते हैं। जैसे कई गटकों में सरवादिक, मेर्पून गटक, आर्थिक, सामाजिक, प्रोधिक, प्रतीशप्रदा एवं सरकार है। The environment includes factors outside the firm which can lead opportunities for or threats to the firm. Although there are many factors, the most important of these factors are socio-economic, technological, supplier, competitor and government. अब हम आर्थिक प्रियावरण की विशेश्ताओं के बारे में चर्चा करेंगे। आर्थिक प्रियावरण की प्रमुक विशेश्ताओं में प्रमुक विशेश्ता है, पहली नमर की विशेश्ता है आर्थिक क्रियाओं से सम्मधित होना। आर्थिक प्रियावर्ण आर्थिक रियावर्ण से संबंधित होता है जैसे एक फर्म एक व्यक्ति एक एक एकोनोमी अर्थात आधियाधि दूसरी विश्यष्टा है गैर आर्थिक पर्यावरण से भी प्रभावित होता है, अर्थात आर्थिक पर्यावरण, गैर आर्थिक पर्यावरण से भी प्रभावित होता है, it is influenced by geographical, social and political environment also. तीसरी विश्यष्टा है सरकारदार संचालित, guided and operated by government, it is runs under control and guidance of the government, आर्थिक पर्यावरण की जो चोती विश्यष्टा है वह है आदारबूत डांचा, infrastructure, it is influenced by the availability of infrastructure, facilities like electricity, water, power, transport and communications, banking and insurance etc. अर्थात आर्थिक पर्यावरण, पावर, बिजली, परिवहन, संचार, बैंक वह भीमा से प्रभावित होता है, इसकी पांच विश्यष्टा है, समाज में संपदा का वित्रन, distribution of wealth in society, आर्थिक पर्यावरण, समाज में संपदा के वित्रन से भी प्रभावित होता है या समधित होता है, Unequal distribution of wealth and centralization of economic powers lead to economic inequality and exploitation, अर्थात आर्थिक पर्यावरण, एसमान आर्थिक संपदा के वित्रन से अनेकुलिटी और शोचन को बढ़ावा देने की बात भी करता है, आर्थिक पर्यावरण की जो च्छटी विस्सेता है, वह है पूंजी की उपलब्दता, availability of capital, इसमें ये कहा जा सकता है कि sufficient capital leads to complete utilization of available, natural and human resources, अर्थात यदि देश में पूंजी की उपलब्दता है, तो जो हमारे प्राकरतिक संसादन का और मानिवी संसादन का पूर्ण उप्योग किया जा सकता है, आर्थिक प्रियावरण की जो अगली विस्सेता है, वह है सात्वी, वह है आर्थिक विचारदारा, economic ideology, इसमें ये कहा जा सकता है कि, अर्थात की आर्थिक प्रियावरण जो देश की आर्थि विचारदारा से प्रभावित होता है, जैसे पूजीवाद है, समाजवाद है, सामयवाद है, मिश्रित अर्थिवस्ता है, हमारे देश में गांधी वादी विचारदारा को भी महत्व दिया गया है, आर्थिक प्रियावरण की आर्थि विस्सेता है, प्लान एकोनोमिक अर्थाथ नियोजित अर्थयोस्ता In this economy, the entire resources are under control of state and central planning commission According to national priority, अर्थाथ आर्थिक नियोजिन से आर्थिक प्रियावरण प्रभावित होता है आर्थिक नियोजिन में सभी निर्णे सरकारदारा लोगों की इत्मी लिये जाते हैं और Central Planning Commission देश के प्रात्मिक्ताओं के आदार पर निर्णे लेता है धन्यवाद